नमस्कार दोस्तों, Hello Haldwani के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। साथियों, आज मैं आपके सामने कुमाऊनी भाषा प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम के विषय में विस्तृत जानकारी के साथ प्रस्तुत हूँ। जैसा कि हम जानते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत कुमाऊनी, गढ़वाली, नेपाली व अन्य भारतीय भाषाओं के उत्थान के लिए महत्वपूर्ण बातें कही गई है। इसी के मद्देनजर उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय द्वारा कुमाऊनी पाठ्यक्रम में कुमाऊनी भाषा प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम लागू किया गया है जिसका कोड है CKL। इस वर्ष CKL जो कुमाऊनी भाषा प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम है इस वर्ष से शुरू हुआ है और इसमें बहुत सारे विद्यार्थियों ने प्रवेश लिया है। हम विद्यार्थियों को CKL 101 प्रथम प्रश्न पत्र कुमाऊनी भाषा एवं व्याकरण के बारे में बताना चाहते हैं। इस प्रथम प्रश्न पत्र में छह इकाइयां हैं। पहली इकाई है भाषा परिचय और प्रकृति, दूसरी इकाई है हिंदी एवं उसकी उपभाषाओं का परिचय, कुमाऊनी भाषा का उद्भव और विकास, कुमाऊनी शब्द रचना, कुमाऊनी क्षेत्र की अन्य प्रमुख भाषाएं और कुमाऊनी साहित्य की संपदाएं, भाषिक संपदाएं। इसकी जो प्रथम इकाई है भाषा परिचय और प्रकृति, इसमें भाषा के तत्व, भाषा की विशेषताएं और उनके सैद्धांतिक मत, इसके अलावा भाषा के उत्पत्ति के सिद्धांत आदि को विस्तार से बताया गया है। फिर इसमें भाषा और भाषा के जो डायलेक्ट है, बोलियां, उनको ले, उनको लेकर के भी विस्तार से लिखा गया है। साथ ही भाषा और समाज, भाषा और मनोविज्ञान, भाषा और संस्कृति के बारे में भी विस्तार से बताया गया है। CKL 101 की जो दूसरी इकाई है वह है हिंदी की उपभाषाएं, बोलियां एवं बोलियां। यह है इकाई दो। इसके अंतर्गत उपभाषाएं एवं बोलियों का परिचय है, हिंदी भाषा का विकास क्रम है और हिंदी भाषाओं की उपबोलियां हैं। हिंदी की प्रमुख बोलियों का एक संक्षिप्त परिचय भी इसमें दिया गया है। भाषा और बोली के अंतर संबंध को भी इसमें समझाया गया है। इसमें हिंदी भाषा की बोलियां पश्चिमी हिंदी की खड़ी बोली, बंगारू, हरियाणवी, ब्रज भाषा, कन्नौजी और पूर्वी हिंदी में अवधी, बेगली, छत्तीसगढ़ी, मेवात और राजस्थानी में मेवाती, मालवी, जयपुरी, हड़ौती और आदि भाषाओं का परिचय है। और पहाड़ी के अंतर्गत कुमाऊनी, गढ़वाली और नेपाली का जिक्र भी इसके अंतर्गत कर दिया गया है। और हिंदी की प्रमुख बोलियों पर संक्षिप्त परिचयात्मक टिप्पणियां भी इसके अंतर्गत है। भाषा और बोली का अंतर संबंध इसमें भी समझाया गया है। इसी के साथ जो तीसरी इकाई है वह है कुमाऊनी भाषा का उद्भव और विकास। कुमाऊनी भाषा का उद्भव एवं विकास, इसमें कुमाऊनी भाषा का इतिहास और कुमाऊनी भाषा के जितने भी उपभाषाएं हैं उन पर विस्तार से प्रकाश डाला गया है। जैसे कुमाऊनी भाषा का विकास एक के अंतर्गत प्रारंभिक काल से पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल तक का परिचय है और बीच में शब्दावलियों का भी विशेष रूप से ध्यान रखा गया है।
चौथी इकाई जो है, वह है कुमाऊनी शब्द रचना। इसके अंतर्गत उपसर्ग, प्रत्यय, समास, व्याकरण के आधार, अर्थ के आधार, स्रोत या उद्गम के आधार आदि पर चर्चा की गई है और कुमाऊनी शब्द संपदा के बारे में भी विस्तार से बताया गया है। यह पुस्तकें काफी उपयोगी है और जो भी हमारे विद्यार्थी है, उनके लिए ये महत्वपूर्ण है। इसके अलावा इसकी जो इकाई पाँच है, वह है कुमाऊं क्षेत्र की प्रमुख भाषाएं। इसके अंतर्गत कुमाऊं की प्रमुख भाषाओं का जिक्र है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुमाऊं की भाषाओं को दो हिस्सों में बांटा गया है, पूर्वी कुमाऊनी और पश्चिमी कुमाऊनी के अंतर्गत। तो इसमें पूर्वी और पश्चिमी कुमाऊनी भाषाओं के दोनों का परिचय दिया गया है। इसके अलावा कुमाऊनी की विविध उपभाषाओं में अस्कोटी, सिरियाली, सोरियाली के साथ साथ कुमैया, गंगोली, दनपुरिया, चौगरखिया, खसपरसिया, पछाई, रोचो भैंसी आदि भाषाओं का जिक्र इसमें दिया गया है। इसके अलावा कुमाऊं की अन्य प्रमुख भाषाओं का परिचय भी इसमें है, जैसे कि जो कुमाऊं में जो और जगहों के जो प्रवास कर गए हैं उन लोगों के, जैसे जौनपुरी, बंगाणी, बुक्साड़ी, जौनसारी आदि, या फिर मार्चा, राजी, रौलू और रवाल्टी का भी इसमें जिक्र है। और साथ ही विभिन्न भाषाओं की से संबंधित शब्दावलियों का भी जिक्र इसमें किया गया है और अलग अलग भाषाओं में अलग अलग शब्दों को अलग अलग चीजों को किस आ, रूप में पुकारा जाता है या किस रूप में उसका परिचय मिलता है, वह भी इसके अंतर्गत सम्मिलित किया गया है। इकाई छह है कुमाऊनी साहित्य की भाषिक संपदाएं हैं। इसमें कहावतें, पहेलियां और मुहावरे एक साथ दिए गए हैं। सर्वप्रथम इसमें मुहावरे दिए गए हैं, जिनमें करीब साठ से सौ तक के मुहावरे हैं। उसके बाद कहावतें हैं। कहावतों की संख्या भी करीब पचास से साठ कहावतें इसमें दी गई है। और इसके अलावा पहेली, जिसको कुमाऊनी में ऐना कहा जाता है, उनका भी जिक्र इसके अंतर्गत किया गया है। तो साथियों, ये था कुमाऊनी भाषा एवं व्याकरण, कुमाऊनी भाषा प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम का प्रथम प्रश्न सी के एल एक सौ एक का परिचय। हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह परिचय अच्छा लगा होगा और अगले क्रम में हम उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय द्वारा संचालित कुमाऊनी भाषा प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम कुमाऊनी लोक साहित्य का परिचय देंगे, जिसका सब्जेक्ट कोड है सी के एल एक सौ दो।